अजमेर जिला कलेक्टर प्रकाश राजपुरोहित और निगम आयुक्त खुशाल यादवाज स्थाई आईसोलेशन सेंटर पहुँचे, जहां उन्होंने रेड अलट अनुशासन पक्वाड़े की दोरान पकड़े गए लोगों से बातचीत करते हुए उन्हें चेतावनी दी साथ ही महामारी के दोरान अपने और परिवार को सुरक्षित रखने की अपीवी की, राजस्थान सरकार की ओर से प्रदेश भर में रेड अलट जन अनुशासन पक्वाड़ा चलाया जा रहा है, इस दोरान पुलिस की सक्ति देखने को मिल रही है शेहर के अलग-अलग थाना पुलिस की ओर से अभियान के तहट उन्चास बेपरवाह लोगों को पकड़ा गया और उनके वाहन जब्त करते हुए उन्हें आइसोलेट किया गया है जहां सभी की COVID जाच की जाएगी और इस COVID-19 महामारी की जाच के दोरान पॉजिटिव को आईसोलेट किया जाएगा साथ ही अन्य लोगों को भी 24 गंटे जैपुर रोट स्थितारार आईटी अस्थाय आईसोलेशन सेंटर पर में राखा जाएगा इस मौके पर पुलिस सुरक्षा के साथ साथ अन्य बंदोबस्त भी किये गए हैं जिससे की लोगों को सबक मिले की वह इस महामारी के दोरान बेवज़ा नगूमे अन्यथा लोगों पर अब और सक्ती की जाएगी अभी महामारी रेड अलट जनर्म शासन पक्वाड़ा चल रहा है जिसमें आज से बारा बजे से सुबह पांच बे तक 17 घंटे का कर्फियू रहेगा और इस कर्फियू की अभधी में कोई भी आदमी बिना कारण के बाहर निकलता वह दिखाई देगा उसको यहां कॉरंटाइन सेंटर में ला जा रहा है और यहां पर ही कॉरंटाइन सेंटर में ला जा रहेगा जब तक उनकी आर्टीपी से रिपोर्ट नेगेटिव ना अभी अपने घरों में रहें और अगर कोई निकलता वह दिखेगा तो उसको कॉरंटाइन सेंटर में यहां पर लाए जाए अभी अजमेर शहर में उन्चास लोगों को यहां पर कॉरंटाइन सेंटर में लाए गया सभी के कोविट टेस्ट चल वह और यह लगातारी यह कोविट का संक्रमन जब तक हम घर पे नहीं रहेंगे तब तक हमें रिस्क रहेगा बाहर निकलने पर रिस्क रहेगा और घरों पर रहें जो 17 घंटे का कर्फियू है उसकी पालना करें और जन अनुशासन पकवाड़ा है उसका स्वेम लोग पालना करें और अनावशक रू के बिना कोई कारण के उनको कॉरांटाइन सेंटर लह जाएगा